अस्सलाम स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे MS Word की और आज से हमारे क्लासेस स्टार्ट होने जा रहे हैं MS Word के। वन बाय वन हम प्रैक्टिकली चीज़ों को देखेंगे, लेकिन आज जो हमारा टॉपिक है वो है MS Word का इंटरफेस देखना। तो स्टार्ट करते हैं। टॉप पे यहाँ पे लिखा हुआ है डॉक्यूमेंट वन। अब इस डॉक्यूमेंट वन में यहाँ पे इस डॉक्यूमेंट वन को टाइटल बार बोलते हैं और ये टाइटल बार कहलाता है। यानी अगर कोई भी फाइल आप सेव करेंगे, जिस नाम से आपने सेव किया है, तो इस डॉक्यूमेंट वन की जगह जो है वो नाम लिखा हुआ आएगा और डॉट माइक्रोसॉफ्ट आएगा। अब डॉट माइक्रोसॉफ्ट क्या है, ये जो है आपका MS Word में काम कर रहे हो, इसलिए अगर यहाँ पे एच टी एम एल में काम कर रहे होते तो यहाँ पे लिखा होता है डॉट एच टी एम एल। अगर आप जो है सी प्लस प्लस पे काम कर रहे होते तो फिर वहाँ पे लिखा होता है डॉट सी पी पी। तो ये जो है एक्सटेंशन है। अब इसके बाद हम बात करेंगे कि ये जो फाइल लिखा हुआ है, होम लिखा हुआ है, insert, page layout, reference, mailing, ये जितने भी लिखे हुए हैं इनको टैब्स बोलते हैं, यानी ये टैब टैब्स कहलाते हैं। और सेकंड नाम जो है इसको नैव बार भी बोलते हैं। अब इसके बाद ये जो जितने भी टूल्स हैं, जहाँ पे मैंने सिलेक्शन किया है, इसके अलावा भी और भी टूल्स हैं। यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं तो और भी टूल्स ऐड हैं। इनको जो है रिबन्स बोलते हैं, यानी ये रिबन्स कहलाते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें वर्किंग एरिया की, जहाँ पे हम काम करते हैं, इस एरिया में जो है हम MS Word पे काम करेंगे। और नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट जो है हमारे पास ये स्क्रॉल है, मतलब स्क्रॉल को अप और डाउन, मतलब पेज को जो है आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। अब इसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पे पेज। अब ये क्या है कि पेज वन ऑफ वन, यानी एक पेज लिया है और आप पेज नंबर वन पे काम कर रहे हैं। यहाँ पे आपके पास पेज का जो स्टेटस है आपको बताएगा कि ये पेज जो है आपने कितने लिए हुए हैं और आप कौन से पेज पे काम कर रहे हो, यहाँ पे हमें नज़र आएगा। अब इस एरिया को जो है स्टेटस बार बोलते हैं। इसके बाद हम बात करें तो इस एरिया का, ये एरिया जो है रीडिंग के लिए होता है, यानी हम इस पेज को किस तरह देखना चाह रहे हैं। इसका मतलब लेआउट जो है हमें दिखाता है कि आप जो है कौन से लेआउट में देखना चाह रहे हो, यानी आप इसको फुल स्क्रीन में देखना चाह रहे हो या जो है इसको वेब लेआउट में देखना चाह रहे हो या जो है आप इसको आ, बिल्कुल इसमें नॉर्मल पे देखना चाह रहे हो, तो ये एरिया जो है रीडिंग व्यू कहलाता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो जूम इन और जूम आउट है, ये तो पता है कि जैसे अगर हम प्लस प्लस करें तो ये होगा जूम, और अगर इसको माइनस पे क्लिक करें तो ये जो है जूम आउट हो जाएगी। इसके बाद हमारा जो मेन है जहाँ पे रूलर्स हैं, ये जो मैंने सिलेक्शन किया है यहाँ पे ये एरिया जो है रूलर्स हैं। अब इस साइड पे भी रूलर्स हैं, इस साइड पे भी रूलर्स हैं। यानी अगर मैं यहाँ पे एक सिंपल बात बताऊँ, इनको आसान अल्फाजों में समझा दूँ, जैसे क्लास में या किसी हमने बचपन में पढ़ा होगा कि हमें टीचर यही कहते थे कि आप जो है दोनों साइड पे मार्जिन लाइन लगाएं। तो ये मार्जिन जो है वही इसमें है कि यहाँ पे भी हमने मार्जिन लाइन लगाया हुआ है और यहाँ पे भी हमने लगाया हुआ है। मतलब कि ms word में यहाँ पे मार्जिन हमें दिखेगा तो नहीं, लेकिन इसमें जो है मार्जिन ही है, यानी इससे आगे जो है हमने काम स्टार्ट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक जो है आपको समझ आ गया होगा। आज के लिए इतना ही है, अल्लाह हाफिज़।